नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों UPSC की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है और उसमें उन्होंने विज्ञापन जारी किया है वैकेंसी से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, वैकेंसी से रिलेटेड यहाँ पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी कि इस वैकेंसी में कितनी टोटल पोस्ट होने वाली है, सिलेबस क्या होने वाला है, एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है, ठीक है, इंटरव्यू होगा अथवा नहीं होगा। तो इन सारी बातों पर हम यहाँ पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्त, अगर आप नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना होने पाए। वीडियो पसंद आता है तो इसे अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, मेरे पास ये UPSC का जो नोटिफिकेशन है जो आज ही के दिन जारी हुआ है वो मेरे पास उपलब्ध हो चुका है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप लोग खुद भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो आगे बढ़ाने के पहले अगर आपके कोई भाई बहन, दोस्त या फिर मित्र UP B.Ed entrance exam 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी बीएड की बेस्ट बुक है जो कि चक्षु प्रकाशन की है, इनकी प्रैक्टिस सेट बुक भी आती है जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी को और भी मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि इसमें प्रैक्टिस सेट के साथ साथ इसका व्याख्यात्मक हल भी दिया रहता है जो आपकी तैयारी को करने में बहुत ही हेल्प करने वाला है। फ्रेंड्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो एक बार जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। चलिए वापस चलते हैं अपने वीडियो पर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करते हैं, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि टोटल पोस्ट कौन-कौन सी होने वाली है, तो उसके बारे में हम यहाँ पर कंप्लीट डिटेल में चर्चा करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें अप्लाई करने का जो डेट है वो क्या होने वाला है। तो अप्लाई करने का डेट यानी कि आज की डेट से आप अप्लाई कर सकते हैं इस वेबसाइट पर जाकर, और अंतिम तिथि है जो अप्लाई करने का वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 17 मार्च को रखा गया है। तो इस डेट के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, यहाँ से कमेंट करके आप जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। इतनी बात आपको ध्यान रख लेना है। चलिए आगे बात करते हैं। इसमें आगे आप देखेंगे इसमें सिलेबस क्या होने वाला है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया कि इसमें टोटल दो टाइप के पोस्ट हैं, जो कि आप देख सकते हैं। पहला पोस्ट इसमें बताया गया है enforcement officer and accounts officer, ठीक है। तो इनके लिए स्कीम क्या है, मतलब इसमें शेड्यूल क्या होने वाला है। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो पेपर होगा वो कुल मिला के दो घंटे का होगा। जितने क्वेश्चन होंगे, ठीक है, तो वो सभी एक समान नंबर के होने वाले हैं। मल्टीपल टाइप ऑफ क्वेश्चन होने वाला है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और जितने भी क्वेश्चन होंगे वो उनका सिलेबस जो है, मीडियम जो है, वो आप हिंदी इंग्लिश दोनों सेलेक्ट कर सकते हैं। और गलत करेंगे मतलब माइनस मार्किंग इसमें रखा गया है, साफ साफ देख सकते हैं। अब माइनस मार्किंग एक बटे तीन भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, वो जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो उसमें लिखा रहेगा साफ साफ। अब बात करते हैं इसका सिलेबस क्या होने वाला है। तो सिलेबस आप देख सकते हैं कि जनरल इंग्लिश रहने वाला है, Indian freedom struggle, current events and development issues, Indian polity economy and यहाँ पर देख सकते हैं general accounting principle, industrial relation and labour law. तो ये रहेगा। इसके बाद भी आगे देखते हैं क्या है। तो आगे भी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप जनरल साइंस, नॉलेज of computer application, mental ability and quantitative aptitude, social security in India. Weightage की बात करें तो 75 और 25 के बीच होने वाला है। कुल मिला के अगर बात करें तो 75 जो है वो एग्ज़ाम के लिए होगा, जबकि 25 जो है वो रिटन एग्ज़ाम के लिए रखा गया है। तो ये रेशियो बना के चल रहे हैं। अब आगे हम बात करते हैं दूसरी पोस्ट के लिए। तो दूसरी पोस्ट के लिए क्या-क्या सिलेबस होने वाला है उस पर भी बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दूसरी पोस्ट का नाम क्या है। तो दूसरी पोस्ट का जो नाम है वो है असिस्टेंट पब्लिक प्रोविडेंट कमिश्नर, ठीक है, ये पोस्ट का नाम है। अब इसमें भी जो टाइमिंग शेड्यूल है वो सेम होने वाला है, दो घंटे का पेपर होगा, सभी क्वेश्चन एक समान नंबर के होंगे, मल्टीपल टाइप आप क्वेश्चन यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न, पेपर का मीडियम जो है हिंदी इंग्लिश दोनों हो सकता है, माइनस मार्किंग यहाँ पर भी होने वाली है, ठीक है। अब बात करते हैं सिलेबस की, तो इसमें थोड़ा सा लेंदी सिलेबस है, बड़ा है, चलिए देखते हैं। पहला है इंग्लिश रहने वाला है आपका, दूसरा है Indian culture heritage freedom movement and current events, population development and globalisation, उसके बाद governance and constitute of India, ठीक है, मतलब संविधान से रिलेटेड चीज़ें, उसके बाद present trends and Indian economy, मतलब इकोनॉमी में जो प्रेजेंट टाइम में जो चल रहा है वो रहने वाला है। उसके बाद accounting and auditing, industrial relation, labour law, insurance, basic knowledge of computer application, general science होने वाला है, elementary mathematics, statistics and general mental ability, उसके साथ सोशल सिक्योरिटी इन इंडिया। तो ये सारी चीज़ें सिलेबस में होने वाली है कमिश्नर पोस्ट के लिए। वेटेज की बात करें तो यहाँ पर भी वेटेज सेम रखा गया है 75 टू 25, यानी कि ये रेशियो आपका होने वाला है। अब आगे देखते हैं इसमें और भी क्या-क्या चीज़ें इसमें बताई गई हैं। आगे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये सेंटर इसमें दिया गया है, तो जब भी आप अप्लाई करेंगे तो ये सेंटर जरूर चेक कर लीजिएगा। तो इन्हीं जगह पर सेंटर गया है तो उसके हिसाब से आप फिल करेंगे, ठीक है। तो ये आपको फॉर्म को फिलअप करते समय और आप कहाँ कहाँ विजिट कर सकते हैं उसमें बहुत ही हेल्प करने वाला है। और फ्रेंड्स क्या बाहर के भी लोग अप्लाई कर सकते हैं? बाहर का मतलब क्या इंडिया के बाहर के लोग भी अप्लाई कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। इंडिया के लोग तो अप्लाई करेंगे ही, साथ में नेपाल के लोग कर सकते हैं, भूटान के कर सकते हैं, और तिब्बत से जो रिफ्यूजी आए हुए हैं अपने भारत में रह रहे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ a person of Indian origin who has migrated from Pakistan, ठीक है, Pakistan, Burma, Sri Lanka, East Africa, Kenya, Uganda, इन सारे देशों के लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए अलग टर्म एंड कंडीशन बनाया गया है, तो उसको यहाँ पर जानते होंगे जो लोग इसके लिए तैयारी कर रहे हैं उनको अच्छे से पता होगा, तो वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें फ्रेंड्स तो एज लिमिट इसमें हालांकि साफ साफ नहीं बताया गया है, लेकिन 18 साल से लेकर ये मान के चलिए कि 35 वर्ष के बीच में अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये एज लिमिट हो गया। क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन इसमें ग्रेजुएशन होना चाहिए एट एनी कास्ट, ठीक है। उसमें बीएससी हो सकता है, बीए हो सकता है, बीकॉम हो सकता है, बीटेक वगैरह कुछ भी हो सकता है। कुल मिला के आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए तो आप अप्लाई करेंगे।
फ्रेंड्स, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो इसमें चालान कितना होने वाला है, तो चालान की बात करें जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए जो है वो पच्चीस रुपये का फ़ीस रखा गया है। बाकी एससी एसटी या हैंडीकेप कैटेगरी जो भी है या वुमेंस हैं उनके लिए कोई भी चालान इसमें नहीं रखा गया है। तो ये हो गई चालान की बात। आई होप फ्रेंड्स आपको यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा और रोमांचक लगा होगा। उम्मीद है इनमें जो भी जानकारी आपको बताई गई है वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for watching.